सुवागा थे दोस्तो अपने यूटूब चैनल आईटे टेकिनिकल कोर्स में दोस्तो ये पेपर जो CBT एक्जाम पेपर हुआ थे फिटर वाले स्टुडेंट का उनका है ये एंसर की है दोस्तो इसमें वर्क्षाप कैकुलेशन इलेक्टिशन थिवरी के पेपर आपको मिलेंगे बहुत सरल कोशन आया था फिटर वाले स्टुडेंट जरूर देख लेना उनके लिए था इसमें जैसे थिवरी के 40 कोशन में से अटेंड ओ लड़का 37 किया था बटो उसको 5 गलत हो गया था ऐसे वर्क्षाप कैकुलेशन में 20 में से 15 अटेंड ने किया था उसका 2 ही सही था क्यों ऐसे गलत हो रहा क्योंकि पढ़के नहीं गए होंगे ऐसे कोशन अटेंडिक किये नहीं होंगे इसलिए फैल हो रहे हैं आप लोगों को साथ ऐसा ना हो इसलिए आप लोग जरूर देखा करो फीटर के कोशन है CBT एकजाम 2020 इस्टूडेंट एंसर सीट है इसको बोला जाता है एंसर सीट ठीक चलिए आते हैं मैं आपको फ़र्श नम्मर कोशन देखा देता हूँ जैसे यहां पर फाइब नम्मर कोशन ये बोल रहा है फाइब नम्मर कोशन की बात करते हैं तो फाइब नम्मर कोशन यहां पर दिया है surface hardening करने की बिधी क्या है surface hardening करने की जो method होती है वो होती है B number इसका right answer होगा pack carbo racing आगला question है multi start thread की lead क्या है multi start thread की lead right answer होगा pitch into starter की संख्या ठीक question अच्छे आये थे आप लोग जरूर देखा करो question CBT exam paper पे जो हुए थे तो ऐसे एक paper हुए थे channel पे नए हो channel को subscribe करने न like कर देना share कर देना अगला question है किस सामग्री को charge करने के बाद tapping plate को धोना है right answer इसका B number होगा mid tick tail से tapping plate को धोते हैं mid tick tail से अगला question जैसे दिया है saft के बाहरी ब्यास पर suncuren size की जाच करने के लिए gauge कौन सा है सब को मालूम होना चाहिए सब पढ़े होंगे यह ring gauge है अगला question है किस आकर सक एबरुस्ण का उपयोग नरम इसपात और अलाहत अधातों को lepping के लिए किया जाता है इसका जो right answer होगा D number होगा Fused Illumina correct answer ही जो D number right होगा गलत answer बहुर दिखा दे रहा है आप लोग जरूर देख लेना लाल कलर से दिखा देता है right answer इसका D number होगा answer right लिख रहा है चलो अगला question की और ध्यान दिया जाएता अगला question यह बोल रहा है कि steel में tapering प्रक्रिया क्यों की जाती है जो steel होती है इसमें tapering प्रक्रियस ली की जाती है क्योंकि कठोरता और toughness को regulate करने के लिए right answer D number correct होगा ठीक अगला question है किस प्रकार की bearing अक्छी threads के साथ साथ radial भार उठाने के लिए बनाया गया है इसका right answer D number होगा angular contact ball bearing ठीक चलो अगला question की और अध्यान दिया जाता अगला question ये है किस प्रकार के bearing धातू में swim इसने हक होता है इसका जो right answer होगा B number होगा sinstate alloy right answer ही जे correct B number अगला जैसे दिया है light loading और कम गतिक application के लिए कौन सी bearing सामगरी कुपियोग किया जाता है right answer A number होगा cast iron अगला question जैसे लिखा है इसका right answer C number होगा और अगले question की और चलते हैं अगला question देख लेते हैं पंदरा नम्मर है X के रूप में चीनित भाग का नाम बताना है याप एकस के रूप में चीनित है इस भाग का आपको नाम बताना है इसका right answer D number होगा बाल separating gauge है ठीक right answer इस ये D number अगला है किस bearing की उसमी चालता thermal continuity कम होती है इसका जो right answer होगा D number होगा eliminated phenylix इसका जो होती continuity कम होती है अगला question है 50 mm से 150 mm ब्यास के pipe को 81 question कहांगे भाई question दिखाओ सभी student गाली दे रहे है कहां लेकर चले गए चलो अगला question दिखाओ होगया अगला है X के रूप में चीनित भाग का नाम बताईए यहां पर X से चीनित भाग का नाम क्या होगा और इसका जो right answer होगा मैं बता देता हूँ यहां पर X से चीनित भाग है इसका right है cutter wheel ठीक चलो next question pipe के कार्यों में elbow और band पर बिचलन का कूण कितना होता है सब को मालूम होगा elbow 45 और band पर 90 का होता है डिगरी का कूण 90 और 45 का कूण बनता है right answer एक नमबर होगा अगला question की और चलते हैं अगला question long radius elbow के लिए 30 size क्या होती है इसका जो right answer होगा B नमबर होगा pipe के बारे में एक बटे सही एक बटे दो बार questions लाने का मेरा मकसद ये है कि आप लोग को मालूम पढ़ जाए कि फिटर के paper पे question कैसे आया था आपको कैसे त्यारी आगला question है इस जीग का नाम क्या है इस जीग का नाम क्या है इसका right answer होगा C नमबर turn over G चलो अगले question की ओर चलते है फिक्षर में उप्योग किये जाने वाले setting block का उद्देश क्या है इसका right answer D नमबर होगा cutter से संबाने इस्थिरता और काम की इस्थिति correct answer इसका जो होगा D नमबर हो जाएगा चलो अगले question की ओर चलते है जैसे लिखा है कि aluminum धातू का रंग क्या है यहाँ पर aluminum जो धातू होती है material है उशका color पूँचा गया है इसका जो right answer होगा C नमबर होगा वाइटिंग गे correct answer इसे C नमबर next है built drive में यक्स के रुप में चिनित भाग का नाम क्या है यहाँ पर belter से drive दिखे रहा है और यहाँ से यक्स के रुप में चिनित भी है इसको बोलते है जाकी पुल्ली जाकी पुल्ली ही इसका right answer होगा next है कौन सा I-S aluminum का निसकरसक है इसका right answer होगा back side जो aluminum का निसकरसक है वो होगा back side अगला दिया है किस I-S के में से सीशा धातू उत्पन होती है इसका right answer होगा गे लेना गे लेना जो होती है सीशा धातू से उत्पन होती है अगला दिया है दो magnetic gear पर कालपनिंक संकर्ल कौन सा है इसका right answer होगा pitch circle अगला है hydraulic pump में किस उर्जा को परिवर्दित किया जाता है इसका right answer होगा यांत्रिक उर्जा को hydraulic उर्जा में नेश्ट दिया है एक तरह से प्रवाह नियंत्रन बाल्ब में X के रुप में चिनिर भाग का नाम क्या है ये एक तरह से वाल्ब है X के रुप में चिनिर जो बाल्ब है इसका नाम है thrutling screw correct answer इसका A नमर होगा thrutling screw जिसे अगला दिया गया है Yes I EKI में प्रिसर की EKI क्या होती है सबकों मालू है पासकल होती है अगला question जिसे दिया गया है किस तियम में कहा जाता है कि एक तरल पर डाला गया दवाओ सभी दिसाओं में समान रूप से प्रसारित होता है इसका right answer होगा पासकल का नियम Next जिसे दिया गया है hydraulic system में कौन सा बाल्ब अरफिस या रिस्क्रिक होता है इसका right answer होगा flow control valve Next जिसे दिया गया है X के रुप में चिनित प्रतीक को नाम दे यहाँ पर X से जो चिनित प्रतीक है इसका नाम बताना है इसका right answer होगा A number correct flow control valve है X के रुप में चिनित प्रतीक का नाम क्या है इसका right answer होगा आबरती के लिए निर्धारित right answer जिसे D number correct हो जाएगा नेश्ट जिसे दिया गया है गेर संदक्षक प्रभाव प्राप्त करने के लिए पानी में घुलन सीलता तेल का अनुपात क्या होता है राइट अंसर होगा वन अनुपात है बीस अगला दिया गया है कौन सी गुण यह बताता है किस नेहका तापमान डालते समय सोतंत्रता रूप से प्रभाव करने में सक्षम है राइट अंसर सी होगा पोर पॉइंट 35 कोशन ही कराएंगे